अगर आपने भी जो है ARIZON नाम के building blocks जो है अमेजॉन या फ्लिपकार्ट में बिकते हुए देखे, ऑर्डर करने का प्लान कर रहे हैं, तो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। मेरे को जो है फ्लिपकार्ट से डिलीवर हो गया, मैंने सेम ऑर्डर किए थे और आपको बताऊंगा किस तरीके की जो है क्वालिटी जो है सेलर जो है शिप करके भेजता है। टाइम वेस्ट के बगैर स्टार्ट करते हैं वीडियो को, मगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। जैसा मैंने आपको बताया, ARIZON एंटरप्राइज वाले ने ये मेरे को भेज रखे हैं, जो कि ARIZON नाम के building blocks के नाम से ये बिकता है। हंड्रेड पीसीस का सेट है, दो सेट मेरे को ऑर्डर करने पड़े थे। मिनिमम जो है आपको जो है टू क्वांटिटी लेनी पड़ रही थी। अभी मैंने जो है इसे फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे की सेल में जो है लिया है। वहाँ पे जो है एक हंड्रेड पीस का सेट जो है वन टेन रुपीज़ का मिल रहा था, तो one one ten one ten मतलब टू ट्वेंटी रुपीज़ का मेरे को जो है ये दो सेट जो है लेने पड़े हैं। तो इस तरीके का ये जो है इसकी डिटेल है। अब जल्दी से इसको कट करके अंदर से देख लेते हैं। तो इस तरीके से इसके अंदर ये पहला सेट निकला है, दूसरा वाला भी निकाल लेते हैं। तो इस तरीके के ये दो सेट इसके अंदर मेरे को निकले हैं। तो एग्जैक्टली सेम है दोनों पैकेट, तो एक पैकेट को रख देता हूँ साइड में और एक ही पैकेट के डिटेल के बारे में बात करते हैं। तो ऊपर की साइड अगर आपको दिखाऊँ यहाँ पे, तो इनकी खुद की अपनी ब्रांडिंग का है ARIZON एंटरप्राइज, जैसा सेलर की मैंने आपको डिटेल भी बताई। हंड्रेड पीसीस का यहाँ पे बता रखा है और जो है थ्री प्लस एज ग्रुप के लिए ये जो है उनके लिए यूज़फुल है। और आपको जो है अंदर पैकेट में दिखाऊँ तो आप जो है कलर काफ़ी ब्राइट इनका देख सकते हैं। बैक साइड की डिटेल भी यहाँ पे आपको बताऊँ तो इनकी जो है मैन्युफैक्चरिंग सितंबर 2023 अभी की गई है। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का जो है फाइव नाइन्टी नाइन यहाँ पे प्राइस बता रखा है। हालांकि ये जैसे मैंने आपको बताया वन टेन रुपीज़ में बिग बिलियन डे की सेल में मिल गए थे। इसकी मार्केटिंग जो है अगेन यहाँ पे बता रखा है ARIZON एंटरप्राइज अहमदाबाद से हो रही है, जबकि इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी गुजरात अहमदाबाद में ही हो रही है। तो इसमें ये डिटेल बता रखी है। अब जल्दी से सबसे पहले मैं आपको जो है इसकी जो है पास से एक बार जो है इसकी क्वालिटी चेक करवा देता हूँ कि इसकी क्वालिटी है कैसी। तो सारे के सारे मैंने पैक से निकाल लिए हैं बाहर। अब आपको जो है एक दो रैंडम जो मेरे हाथ में पहले ही आए हैं, मैं इनकी एक बार क्वालिटी आपको पास से दिखा दूँ। तो उनकी क्वालिटी अच्छी है, ठीक है, साइज़ में थोड़े छोटे हैं, आपको शायद इसमें अंदाज़ा ना लग पाए मेरे हाथ में लगे हुए अभी, मगर थोड़े छोटे साइज़ के हैं, मगर बहुत भी छोटे नहीं हैं, मतलब ठीक ठीक साइज़ के हैं, अच्छे साइज़ के हैं। और इनकी जो है बिल्ड क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को। आपको मैं कंपैरिजन के लिए एक दिखाता हूँ, क्योंकि मैंने अपने जो है सन के लिए ऑलरेडी जो है ऑफलाइन जो है दुकानदार से वैसे ही लिए थे, उनकी क्वालिटी कैसी है इस सेम इसी वाले पार्ट की। तो ये वाला जो पार्ट है ये मैंने लिया था ऑफलाइन दुकान से, ये मेरे को मिला था वन फिफ्टी रुपीज़ का। देख सकते हैं काफ़ी कमज़ोर था, काफ़ी ईजिली ये वाले जो है टूट गए हैं इसके साइड वाले। इसके क्वालिटी में अगर कंपैरिजन में अगर मैं इसे रखूँ तो आप क्लियरली जज कर सकते हैं ये बिल्कुल एजिस में बने थे, इसलिए ईजिली टूट गए यहाँ पे कोने पे, जबकि अंदर काफ़ी स्ट्रांगली बने हैं। और आप हुक वगैरह की जो है क्वालिटी भी देख सकते हैं, फिनिशिंग वगैरह देख सकते हैं। इस लोकल वाले की थोड़ी ख़राब थी, इनके वाले की काफ़ी अच्छी लग रही है। शाइन में भी आप क्लियर डिफरेंस देख सकते हैं।
और थिकनेस वगैरह में भी अगर आपको दिखाऊं तो आप अगर जज कर पाएँ, ब्लू वाले की थोड़ी थिक है, इसकी थोड़ी सी कम है येलो वाले की, इसीलिए क्रैक ईजिली हो गया था। और अगर यहाँ पे भी देखें रीइंफोर्स करने के लिए, तो इसीलिए इसके जॉइंट्स इजीली नहीं टूटेंगे, जबकि येलो वाले में यहाँ पे जॉइंट्स में कुछ भी सपोर्ट के लिए नहीं है, यहाँ पे अच्छा सा एंकर बना रखा है। वैसे ही फ़र्क अगर इसके बैक साइड के हुक में भी देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू वाले में एंकर वाला काफ़ी अच्छा स्ट्रांगली बनाया है, काफ़ी थिक बनाया है, मगर यहाँ पे जो है आप साइड एंगल से देख लीजिए और खुद ही जज कर लीजिए ब्लू वाले का कितना स्ट्रॉन्ग है और येलो वाले का कितनी फिनिशिंग कितनी ख़राब है। तो ये क्लियर डिफरेंस है इसमें। तो ये वाला है जो इन्होंने शिप करके दिया है टायर की क्वालिटी, और जो मेरे को लोकल वाले में मिली थी। तो इस तरीके से जो है इसमें भी काफ़ी फिनिशिंग में फ़र्क है। तो ओवरऑल जैसे मैंने आपको दो तीन पार्ट का दिखा दिया, क्योंकि मेरे पास लोकली ऑलरेडी मैंने ऑफलाइन शॉप से लिए थे अपने किट के लिए, उसके लिए उसके मुकाबले जो है मेरे को इनकी क्वालिटी अच्छी लग रही है जो मेरे को ऑफलाइन मिला है। हो सकता है आपको ऑफलाइन अच्छे भी मिल जाए, मगर मेरे को सेटिस्फैक्ट्री लग रही है। अब जल्दी से मैं लास्ट काम ये करने वाला हूँ, जल्दी से इनकी जो है एक बार काउंटिंग कर लूँगा कि ये पूरे हंड्रेड हैं या नहीं। तो काउंटिंग कर ली है मैंने पूरी। बिल्ड क्वालिटी में तो मेरे को कोई इशू नहीं है, मगर इनकी टोटल क्वांटिटी में 97 निकले हैं, तीन कम है, मगर चलो थ्री में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा आगे पीछे एक दो कम ज़्यादा हो सकते हैं। मगर मेरे को जो एक इशू इसमें लगा, जैसा आप देख सकते हैं ग्रीन कलर वाले छोटे वाले बहुत ज़्यादा हैं, कुछ कलर कम है, कुछ कलर बहुत ही ज़्यादा हैं, अनसिमेट्रिक हैं। तो मैं सेलर को ये सजेशन दूंगा, जब भी वो इस तरीके के कलर्स जो है बच्चों के लिए जो है पैक करके इस तरीके के टॉयज़ बनाएं, तो उसमें कलर्स में जो है उनकी काउंटिंग का भी हिसाब रखें कि कौन सा किस कलर का कितना पैकेट में देना है। अदरवाइज़ मान लीजिए ऐसा हो सकता है किसी बच्चे को कोई पर्टिकुलर कोई चीज़ बना रहा है, उसे सिमेट्रिकली कुछ बनाना है, जैसे मान लीजिए फ्लैग बनाए या कुछ बनाए, तो उसमें कुछ कलर मिसिंग होंगे तो वो कंप्लीट नहीं कर पाएगा, तो वो एक, एक इरिटेटिंग पार्ट है। तो अपनी जो है इस क्वालिटी एक्सपेक्ट में क्वांटिटी जो होती है सेम कलर की, उसे भी एक बार करेक्ट करें, यही मेरा सेलर को फीडबैक है। बाकी ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है, अच्छी इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वैसे भी अच्छी है। तो होप आपको मेरे वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपके फिर भी कोई डाउट है आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।